हेलो गाइज आपका स्वाइट है आपकी यूडिब चैनल डिजिटल दारो में है दूस्तो आज का टॉपिक है सब्पोर्ट वेक्टर रिग्रेशन ये एक इंटुईशन पार्ट है इसके आने वाली वीडियो में इसका प्रैक्टिकल पार्ट भी कवर करूगा ठीक है ये बह होना पार्ट वेक्टर मशीन का ठीक है इसके दो पार्ट फोते हैं डीकल क्लस्安全 के आष आते हो स्कूर्ट वेक्टर ग्रेशन ये जिलेंट फ़करं अब पहले देते हैं कि सपोर्ट वेक्र बार्डेशन होता क्या है Actually में उशकी थीरी क्या है स्पोर्ट एक्टे रिग्रेशन है वह लीनियर एंड नान लीनिय दोनों डाटा सेट पर हम एपलाई कर सकते हैं जिसे हम करते हैं instead of trying to fit the largest possible street between two classes इसके बारे में हम बाद में बात करते है पहले मैं आपको अगली diagram दखा देता हूं उससे आपको ज्यादा clear हो जाएगा जैसे की मैंने क्या किया x and y की अंदर एक graph plot किया उसमें बहुत साले data points आ और उस data points पर मैंने क्या किया svr machine learning model को apply कर दिया उसने क्या किया एक line को predict कर दिया मलगी आप देख सकते हैं यहाप तीन lines बन गी है वह कैसे बनी है उसके बारे में मैं आपको बताता हूं इसने क्या जो सा score vector regression है यह क्या करता है यह हमीशा try करता है कि एक ऐसी रोड बनाए तो एक ऐसी रोड बनाए जो की एक दूसरे के parallel हो मुझे पता है आपको पता हुआ कि जो सी रोड होती है वह पैरलल होती है एक दूसरे के तो वह क्या करता है एक रोड बनापता है between the data points जिसमें max to max जो से data points है वो आ जाए मतलब कि जो सी यह road है इसके अंदर ही max to max जो भी data points हमारे पास given है वो आ जाए ठीक है इसका यह main function होता है support vector regression का ठीक है और जो से बाकी जो इसके अंदर नहीं आते माला जो road के अंदर data points नहीं आते उनको वह क्या कर देता है eliminate कर देता है ठीक है eliminate कर देता है आप देखरें होगे यहां पर एक black line भी है actually जो से black line है यही actual में हमारी prediction line है ठीक है यह हमारी बात होगी simple linear regression की तरह जब हम एक simple linear line बना जते हैं जिससे हम predict कर पाते है future values को ठीक है अब मैं आपको बताता हो कि जो सा यह जो से points होते हैं जैसे क eliminate कर देंगे तो मैंने क्या कि इसे red color में denote कर दिया ठीक है ऑ जो इस में से distance होता है दो से police जी ज़यादा रोल होता है इसकी हमांसे जो प्रेडिक्शन लाइन कोा जितना यह होगा उसी साब से हमारी क्रेडिक्शन लाइन क्रियेट होगी यह दोनों साइड होगा यहां से यहां तक भी और यहां से यहां तक भी यह अक oppressional है प्ली और सारे kernels होते हैं जब हम practical पार्ट करेंगे तो आपको पता लग जाएगा उसी हिसाब से हम क्या करते हैं इस prediction line को या फिर इस road को create करते हैं उसके बाद यह prediction line को create करते हैं अब आगे देखते हैं अब मैं आपको समझा देता हूँ अब आपको easily problem के लिए जाज़तर यूस किया जाता है मैं इसलिए जब classification problem आईगी तब मैं आपको इसे detail में बताऊँगा अभी के लिए बस आप इतना समझ जीए अब आगे क्या लिए instead of trying fit largest possible straight कहते कि जादा मना बड़ी street बनाने की जगा वो try करता है between two classes में दो classes के बीच में जो हमने line क्रेट की थी while limiting margin violence मलग कि यह try करता है कि वो limited हमारा जो सा वो space थी ना जो सी road थी वो limited हो ऐसा ना हो कि हम बहुत बड़ी road बना दे ठीक है यह इसका try करता है और जो सा SBR होता है वो try करता है fit as many instances as possible on straight while limiting margin violence मलग कि जितना हम margin को कम कर सकते हैं उतना करें और उस हिसाब से हम जो सी prediction line है उसे create करें अब जो से third point आया जाता है वो कह कहता है the width of the street is controlled by the hyper parameter epsilon ठीक है आप देख सकते हो यहां पर पीछे यहां पर था यह epsilon ठीक है इसकी help से ही हम road की जो सी size है उसे predict करते हैं फिर उसे control करते है ठीक है तो यह बात होगी हमारी SBR की ठीक है तो आज की लिए बस इतना ही मुझे उमीद आपको बता लगया होगा कि SBR क्या होता है यह support vector machine का पार्ट है इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है ठीक है मुझे रखते है आपको इसके बारे में सारी knowledge मिलगी होगी ठीक है आज के लिए बस इतना ही अगली बार मेलेंगा एक नए topic के साथ तिल एन गुट बाई